नमस्कार मैं रविश कुमार जब भी हम सुप्रीम कोड के किसी फैसले की बात करते हैं बात करने वालों की जुबान पर जट साइबान की टिपडियां होती हैं बड़े बड़े वकीलों की दलीले होती हैं पर कई बार हम उस याचिका करता को भूल याते हैं जो होता तो बहुत साधारन है मगर अधिकारों के सवाल को लेकर राज्य स्टेट जिसे हम बार बार सरकार कहते हैं उसे बदल देता है बदलता ही नहीं है उसे सीमित भी कर देता है और अपनी जिंदगी में घुसते चले आ था 1950 में जब भारत का संविधान लागू हुआ तब उस वक्त राजी का जो धाचा मौझूद था उसके लिए भले ही कुछ नया ना बदला हो क्योंकि वो ब्रिटिश विरासत की देन थी सारी इमारतें मगर लोगों के लिए काफी कुछ बदल गया उन्हें जो अधिकार मिला था उस अधिकार के सहारे और उसे बरकरार रखने के लिए वे हाई कोट और सुप्रीम कोट तक पहुँच गए 1959 में 17 एकड की जमीन पर सुप्रीम कोट की इमारत बनी तो बनाने वाले के दिमाग में ये बात रही होगी कि ये इनसाफ की सर्वोच रंतिम संस्ता है जो इस इमारत की भविता से नजर भी आती है गणेश भिकाजी देवलालीकर इसके आर्किटेक्ट थे जिनने लोक निर्मान विभाग का पहला भारतिय प्रमुक होने का मौका मिला इसके पहले सुप्रीम कोट संसत भवन की उस इमारत में चलता था जहां रजबारों के राजा बैठ्टे किया करते थे इसी सुप्रीम कोट के तैखाने में इसके फैसलों का रेकॉर्ड रूम है जहां फैसलों की कौपी उसके साथ नथी किये गए सबूत याचिका की कौपी याचिका की भाषा कई प्रकार के रेकॉर्ड मिलते हैं जमाने तक इस record room तक कोई scholar नहीं गया क्योंकि यहां जाने की कोई विवस्था नहीं थी जैसे अगर जाना हो तो आप अनुमती किस्से लेते यही साफ नहीं था Rohit Day पहले scholar होते हैं जिने 2010 में Supreme Court के record room में जाने का मौका मिलता है 1950 में जब समिधान लागू हुआ तब अंग्रेजी में लिखे गए उस समिधान से क्या भारत की जनता भैवित हो गई थी उसे बनाने माने लोगों की छाप की हैसियत जो हैसियत की छाप थी क्या ऐसी रही होगी कि उन्हें लगा होगा आम जंता को की समिधान लागू हुआ है तो इसे समझना इसे लेकर लड़ना इसके बारे में बाते करना आम लोगों की बस की बात नहीं है क्या ऐसा हुआ होगा कि लोग अदालत तक जाने से कतराते होंगे जो अभी भी ब्रिटिश हुकूमत की बनाई इमारतों में चल रही थी ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ दरसल रोहिट डे की एक किताब आई है यह किताब इस माइने में रोचक है कि इसमें वकीलों और जज़ों की कता नहीं है उनकी विद्वता और फैसलों में शेक्सपियर के नाटकों के कोट की चर्चा कम है उन आम लोगों की बात है जो समिधान लागू होने के कुछी दिनों के भीतर अपने अधिकारों की मांग को लेकर कोट गए हम यह तो जानते हैं कि 1950 में समिधान लागू हुआ मगर यह बहुत कम लोग जानते हैं कि लोगों ने उस समिधान को कैसे अपनाया अपने अधिकारों को लेकर कैसे आजमाया और स्टेट को कैसे समझा दिया कि आपकी हदे क्या है पश्चिमी यूपी के जलालाबाद का मुहमद यासिन सुप्रिम कोट आ गया क्योंकि जलालाबाद की नगरपालिका ने तै कर दिया कि एक ही आदमी को सबजी बेचने का लाइसेंस मिलेगा और वो किसी हिंदू को दिया गया यासिन ने केस कर दिया कि यह सबकी आजिविका के अधिकार पर हमला है कैसे किसी एक को ही लाइसेंस मिलेगा और वो भी मजभब के अधार पर पहले से बेच रहे सबजी वालों को बेदखल कर दिया जाएगा ये सवाल था एकदम दावे से तो नहीं कहा जा सकता मगर अपने अधिकारों को लेकर अदालत पहुचने वालों का जो पहला जथा रहा होगा उसमें से मुहम्मद यासिन भी एक है यासिन मुकदमा जीत गया नवंबर का महिना आप जानते हैं समिधान दिवस का भी महिना होता है हम समिधान दिवस को इसे बनाने वाले और लागू करने वालों की निगाह से देखते हैं का संगर्श किया इस संगा सरकार में वही लोग है जिनके पीछे हम चला करते थे जेल गए लेकिन समिधान की भावना लोगों की भावना होती है इससे समझाता नहीं करेंगे हजारों की संग्या में लोग अपने अधिकारों के हनन के सवाल को लेकर अदालत पहुँच गए थे ये संग्या देख कर नहीं लगता कि भारत की जनता ने अपने जीवन में कभी समिधान देखा ही नहीं था पहली बार समिधान देख रही थी वो भी स्टेट के खिलाफ मुकदमों की संक्या काफी बढ़ गए 1950 में सुप्रीम कोट में 600 से अधिक रिट याचिकाओं की सुनवाई हुई जबकि उसके पहले ब्रिटिश फेडरल कोट ने 11 साल में मातर 179 केसों को ही सुना फेडरल कोट आफ इंडिया 1937 में बना जो सिर्फ तीन जज़ों से चलता था 1962 तक सुप्रीम कोट में सुनी जाने वाली याचिकाओं की संक्या 3833 हो गई इनी 12 सालों में अमरीका की सरवोच अदालत में मातर 970 केस ही सुने गए अमरीका की सरवोच अदालत उसका इतियास 100 साल से जादा हो चुका था अदालत रिट याचिकाओं पर फैसला सुनाते हुए सरकारों को दनादर निर्देश देने लगी जिसके कारण सरकारों के भीतर बेचैनी बढ़ी कि ये तो अपनी जनता है जो हमारे इखलाब केस करने लगी है यहीनि भारत की वह सधारन जनता बड़ी संख्यामे स्टेट यानि सरकार से मुकदमा जीतने भी लगी क्या यह सुन्दर और दिल्चस्प नहीं है कि सम्विधान लागू होने के कुछी हफ्तों और महिनों में इसे लोगों ने अपना लिया और उसके लिए जीने मरने लगे 15 साल के भीतर दो तिहाई मुकदमों में नागरिक और सरकार आमने सामने हो गए 40% से अधिक केसों में लोग सरकार से मुकदमा जीत गए 3272 फैसलों में से 487 में सरकार के बनाय कानूनों की वैधता को चुनौती मिली और लोग जीत गए दुनिया में उस वक्त ऐसी कमी सरकारे होंगी जो जनिता के सामने अपने बनाय कानूनों का बचाओ नहीं कर सकी सुप्रिम कोड के रिकॉर्ड रूम में ना जाने कितनी बातें बाहर आने के लिए बिताब है इन याचिकाओं के जरिये जब लोगों के किसे बाहर आएंगे तब समिधान लोगों के बीच दिखने लगेगा आपको भी हिम्मत आएगी जब उस दौर में लोग अदालत की इन सीडियों को चड़ गए तो आप क्यों ही चक रहें ऐसा करते वे उन लोगों ने अदालतों का मुकाम उचा होने दिया क्योंकि अगर ऐसा ना होता तो कोट की राजनिती वकीलों और सरकारों के बीच घूम फिरकर रह जाती और अदालत के जरिये भारत के लोग तंत्र का विस्तार कभी नहीं हो पाता हम बड़े वकीलों को जानते हैं मगर सधारन वकीलों ने बड़ी भूमिका निभाई है समिधान लागू होने के वक्त भारत ने वकीलों की काफी भरमार थी जब भारत आजाद हुआ तब 72,425 वकील थे अबादी के लिहाद से संक्या कम हो सकती है मगर दुनिया में अमेरिका के बाद सबसे अधिक वकील उस वक्त भारत में थे उनीस सो संतावन में जब चीन आजाद हुआ तब वहां मातर 3,000 वकील थे ऐसा नहीं कि आद या प्रक्रिया बंद हो गई है लोग अपने अधिकारों को लेकर संकोची हो रहे हैं बलकि जो बुनियाद उस वक्त पड़ी थी उसी का नतीजा है कि आज भी ऐसे वकील है जो आम लोगों के अधिकारों की लड़ाई के लिए आगे आते हैं निउस चैनलों की हिंसक भाषा के बाद भी वो सूपरिम कोड की सीड़ियां चड़ती हैं बकाइदा मुकदमा लड़ती और जीत जाती है सिर्फ नाईये के खिलाफ ही नहीं बलकि केरल हाई कोड के फैसले के खिलाब भी उसमें उसकी शादी को अमाने कर दिया गया था वो अपनी शादी का मुकदमा जीत जाती है हादिया को छोड़कर हमने अभी तक जितनी भी जानकारी बताएई वो सारी रोहिडे की किताब से लिये है अंग्रेजी में है, A People's Constitution in the Everyday Life of Law in the Indian Republic, जिससे Princeton Prakashan ने छापा है, 524 रुपे की है और इंटरनेट पो उपलब दे, आप जानते हैं कि मैं जब भी किताब का नाम लेता हूँ, दाम, प्रकाशक जरूर बताता हूँ, तो भारत की जनता तयार थी, बस इंतजार था एक समविधान आने का, वो आया, तो क्या हुआ, यह हम रोहिदे से बात करेंगे, रोहिदे सबसे पहले आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, रोहिदे येल इनवर्सिटी अमरिका की एक येल इनवर्सिटी है, उसके असिस्टेंट प्रोफिसर हैं, इतिहास में, जब आप उस तहखाने में गए, रेकॉर्ड रूम में, मुझे मालूम नहीं, वो के बंडल में फाइल ये पड़ी हुई है, सालों से कुछ तो जब फाइल खोलते हैं, फाइल ग्रंबल कर जाती है, बिल्कुल आपके सामने, अगर सुप्रीम कोट का रूल है कि हर फाइल को प्रिजर्व करना है, और सारे रेकॉर्स को नीचे रखना है, इसलिए उन्हें र होती है, जज कहते हैं कि ये सबसे इंपॉर्टन चीज़ें हैं, बगर फाइल में बहुत सारे अलग कहानिया भी होती है, जो अल्टिमेट डिसेशन में नहीं जाती, और मैं प्रयास करता हूं किताब में वो बाकी कहानिया को भी बाहर निकालने के लिए, जब सम्विधान लागू होआ और आपने जो संख्या दी है, उस हिसाब से तो लग रहा था है कि बड़ी संख्या में लोग पहुंच गये थे, उस वक्त अबादी के अनुपात में भी, तब फिर सरकारों के भीतर किस तरह से बेचैनी हो रहे थी, उस वक्त के नेता क्या कह रहे थे कि लोग इस तरह से राइट्स को लेके जो चुनौती देने लगे थे. आजादी के बाद जब सरकार कुर्सी पे बैठ गई, उन्होंने सोचा कि हमने संखर्ष किया है, जनता हमारे साथ है, हाँ समविधान जरूरी है, मगर हमारे जो प्लान्स हैं वो समविधान से सीमित नहीं है, और अगर समविधान बाधा दे तो हम समविधान को बदल सकते ह क्यांकि हमारी जो में सपोर्ट है में सोर्स है वो हम जनता से हमें मिलती है एलेक्शन जीट्स के हमें मिलती है मगर जनता ने और कोर्ट्स ने दिखा दिया कि समविधान एक ऐसा ढांचा है जो बहुत ही पॉपलर सरकार को भी सीमित करके रख सकता है और शुरुआत में तो जवालाल नेहरू ने कहा था कि एक खुबसूरत समधान था जो लॉयığın ने किड़नैप कर लिया। तो उन्होंने काफी सरकार ने काफी कोट के एगेंस्ट रिजिस्ट की, समधान में काफी सारे amendments लाएं, मगर ultimately समधान ऐसा 아ााई उसका एक fixed meaning आ गया जिसे ultimately government को मानना पड़ा और अपने इसमें लिखा है कि सरकार भी बदले में मुकदमेबाज बन जाती है कि हाई कोट में हारती है तो सुप्रीम कोट जाती है इसमें सरदार पठेल की भी भूमी का इसमें आपने रिखांकित की है जी बरकुल जो case आप सद्धान्त है उनमें से शराब बंदी एक सद्धान्त है और महराश्टा के गर्वर्मेंट तब बॉंबे स्टेट था उन्होंने आप्सलूट प्रोहिशन लागू कर दिया था अब एक तरह से देखा जाए तो प्रोहिशन आर्कोहल पे बहुत लोग सपोर्ट कर सकते हैं ह उसवक्त बॉम्बे प्रेशिडेंसी में और यह इस लिए नहीं कि आप शराब बेच रहे थे या आप कुछ इलीगल कर रहे थे अगर आपके मुझ से शराब की बू आती है तो पुलीस कह सकते हैं कि आपने शराब पिये आपने कुछ इलीगल की आप जेल जा सकते हैं तो सुप्रीम कोट गए उन्होंने कहा कि सम्विधान की नीचे हक है कि मैं शराब ओन कर सकता हूं मैं पी सकता हूं और पुलीस मेरे घर में आके तलाशी नहीं ले सकती तो बॉम्बे हाई कोट ने थोड़ी थोड़ी उनकी सुनी थोड़ी गर्वर्मेंट की सुनी और एक ऐसा ज खिलाव है और हम जतना कंसीड करेंगे उतना हार जाएंगे तो हमें पुश बैक करना चाहिए शुरू से अच्छा तो नहरू और पटेल काफी परशान हो गए थे लोगों की सक्रियाता से उस वक्त भी है उस वक्त हम काफी आदर्श दौर में देखते हैं लेकिन हम इसी के समुदाय के लोग थे वकील कौन थे इसके बारे में जानना चाहता हूं तो यह हर केस में अलग-अलग होता है मगर मेरे रिसर्च में जो नजर आया कि जालतर जो चुनाती आती थी प्रविशन केस में वो पार्सियों से आती थी और वो जो इशूस थे वो जब जैसे आम न प्रड्यूस और बेचने में उनका कनेक्शन था यह काफी जब नशाबंदी लगाई गई तो उनके एकनॉमिक इंट्रेस्स पे उनके बिजनेस पे काफी नुक्सान था तो इनिशल केस जो आये थे वो पार्सियों समुदाय के लोग लाए थे मगर इनके जो बेनिफिट्स जो अपने रिचुल्स वगएरा के लिए महुआ वगएरा बनाते से सीम स्थिती इस वक्त बिहार में लाक से भी जादा लोग जेलों में पिछले समय रिपोर्ट आये थी कि शराब बंदी के बाद लागो हो गए हैं दरशल बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार पढ़ते इस पूरी प्रक्रिया को या हम लोग भी जान रहे होते तब शराब बंदी की बहस दूसरी तरीके से हो सकते तो पता चल रहा है कि सतर साल की यात्रा में हम सम्विधान और उसके इतिहास के बारे में कम जानते हैं वरना ये बहस इतनी सतही नहीं होते शराब बंदी को ले के तो महराश्चा में इंट्रेस्टिंग चोड़ी है बंद कैसे ही शराब बंदी तो जब वाई भी चावन चीपने चराएं उन्होंने देखा कि जितनी बार वो नया लौ लागू करते हैं कोर्ट पे जाके वो हार जाते हैं और इतनी बार हारने से पुलीस की मुरायल डाउन हो जा रही थी तो उन्होंने कहा और ऐसा लग रहा था कि पुलीस बाकी सब काम छोड़के सिरफ इसके पीछे भाग रहे थे तो उन्होंने कहा कि यह कोई यह कोई रैशनल पॉलिसी नहीं है और उन्होंने प्रो वकील थे नानी पालखी वाला उस पार्सी पत्रकार की तरफ से चुनौती दे रहते स्टेट को और इस पूरे बहस को सुनने के लिए एक नौजवान वकील का कानून का छात्र भी जा रहा था जो बाद में भारत का बड़ा कानून अधिकारी बनते हैं तो मैं ये जानना चाहता हूं कि जिस अरादे से इन लोगों ने अदालत में चुनौती दी क्या फैसला वैसा ही आया जिस अरादे से वह गय थे जो जिस इरादे से गय थे फैसला उनके उन लबसों में नहीं आया है, वो गय थे कहने के लिए कि उनके पास हक है शराब में का और शराब रखने का, सुप्रीम कोट ने कहा कि पूरी हक तो आपके पास नहीं है, सरकार के पास भी कुछ अधिकार है कि पुब्लिक पास ऐसी पावर नहीं है कि वो हर जगा आ जा सकते हैं, बिना किसी प्रोसीजर के आपको अरेस्ट कर सकते हैं, बिना किसी वजह से आपके घर के अंदर जा सकते हैं, तो उन्होंने पूरे राइट को थोड़े सीमित तोर से तोला, और दूसरी बात पुलीस के पावस की पूरी केस को सिर्फ जज्मेंट के नजर से नहीं जा सकता जैसे यह केस काफी महीनों तक चली नियुक्वर में काफी चर्चा हुआ इससे आपने मैंचन किया सोली सवराब जी और बागी कई उस समय के जो छातर थे कोट जाते थे केस की सुनवाई सुनने और यह जो तो कैसे कोट पे लिया सकता है और एक पब्लिक और सेशन होगे इस अमिदान के बारे में जिससे एक नागरिकता की जो नागरिक की सोच है हो और पर किया सकती है आपकी किताब का कोट है इसमें जजसाहब है ऐच एच जेए खांडल कर हैं और वो कह रहे हैं कि There are things other than liquor that go to the head and power is won. मतलब शराब के अलावा भी सत्ता भी तो एक नशा है. उसमें भी एक बंदी लगा दीजे. एक बहुत ही सुन्दर कार्टून उस समय शंकर पिले करके कार्टूनिस थे. तुन्हें बनाया था एक काटून जो वहाँ पर प्रोहिबिशन बार लिखा हुआ है. और वहाँ पर दिखा रहे हैं कि मुराजी डिसाई जो प्रोहिबिशन के काफी शौकीन थे. वह और बाकी कॉंग्रेस नेता बोतल पीके मस्त हैं और बोतल पे पावर लिखा हुआ है. कि आप पावर ड्रंक हो गया है. तो मैं यह जानना चाहरा था कि जैसे यह आपने शराब बंदी का उधारन दिया, तो पत्रकार हैं, पार्सी कम्मुनिटी उस वक्त काफी संपन थी, जैसे पता चलता है कि दोनों तरफ से उनके वकील थे, लेकिन बाकी और जो लोग याचिका करता थे, क्या वो भी इसी तरह से संपन थे और इस बैग्राउंड से आते थे, या भारत के अन्य छोटे-छोटे शहरों से भी इसकी चुनोती दी गई थी, या ये सारी घटना दिल्ली, कलकत्ता, या मुंबई जैसे शहरों में हो रही थी, जादा तर जो चुनोती आई थी, वो शहरों से आई थी, गाउं से कम हैं, मगर सिर्फ बड़े शहरों से नहीं है, काफी सारे छोटे शहर, मुफसिल शहर से रही आएं, और जो यहां पर आप देख रहे हैं, जो पार्सी क्मुनिटी है, जो खुले आम कहती हैं कि हम वहिश्या प्रता में काम करते हैं, हम वहिश्या हैं, और सम्विधान के अंदर हमारे जीने का अधिकार है, और वो कहते हैं कि अगर यह गवर्मेंट हमारा पेशा बंद करना चाहती है, ठीक है, मगर यह अगर बंद कर रही है तो यह नयास government एक welfare state है और government को हमें एक annual stipend देना पड़ेगा नहीं तो हम क्या करेंगे हमारी तुछ देर तक जीद गई थी वो कुछ देर तक जीद गई थी ultimately जाके हार गई मगर उनकी cases के वज़े से government में काफी घबराहट हुई उन्होंने नहीं माना कि वो हारी है तो 1960 में सुप्रीम कोट ने कहा नहीं वैशियां के पास यह full right नहीं है कि वो अपना प्रता continue कर सके मगर 1960 से लेके आज तक कई सारे organizations हैं जो sex worker organizations है जो अभी भी जाके road पे demand करती है कहती है कि हमारे पास article 19 के अंदर हाथ है और एक dignity के साथ जीने का हाथ है लड़ाए भी तक जीती नहीं है लड़ाए भी तक जीती नहीं है एक बात और समय कम है मैं यह जानना चाहता हूँ कि भाशा मतलब समिधान हालाकि उसका हिंदी में भी अनुवाद हुआ था लेकिन फिर भी भाशा समझ इससे लोग पीडित हुए थे मतलब डरे थे कि यह हमारे बस की बात नहीं है समझना जी बिलकुल यह अभी भी एक काफी बड़ी समस्या है समिधान की जो अफिशल वर्शन अभी भी इंग्लिश में है और जो हिंदी में अनुवाद हुआ है उसका वो काफी आपचारिक भारी भरकम सांस्कृत भरे शब्दों से हुआ है जिससे आम लोग काफी घबरा जाते हैं मगर क्योंकि यह जो कोट केस होती है यह जो काफी पब्लिक नेचर है इनका हर कोने नुकर पर डिसकाशन होता है इसी वजह से यह ट्रांस्टेट होके लोगों के आपसी कॉन्वेस्टेशन में आ जाती है यह जैसे जैसे मौलिक अधिकार या जो सिधान जो समधान में है वो लोग अपना लेते हैं बहुत बहुत शुक्रिया हमने रोहित की किताब आपको दिखाई नहीं यह इनकी किताब है जिसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे कि समधान जब लागू हुआ तो आम लोगों ने उसे कैसे अपनाया और आजमाया और यह प्रक्रिया तो आज भी जा रही है लेकिन उस दौर में आम लोगों की सक्रियता को देखकर थोड़ी हरानी भी होती है और अच्छा भी लगता है कि लोग इस समधान से उमीद कर रहे थे और यह संतोश भी होता है कि आज तक इसी से उमीद कर रहे हैं ब्रेक के बाद हम किसी और स्टोरी पर बात करेंगे क्या आपको पता है कि केंद्रिय सूचना आयोग में इस महिने सूचना आयोगतों के रिटायर होने के बाद उनकी शमता सिर्फ तीन रह जाएगी हूनी चाहिए सूचना आयोगतों की संख्याई 11 मगर 4 रिटायर होने वाले हैं हिमांशु शेकर मिश्रा ने इसका क्या असर पढ़ रहा है सूचना की जानकारी लेने वालों पर और देश बर के सूचना करयालेओं की आयोगों की क्या हालत है इस पर हिमांशु की रिपोर्ट देखिए मंगलवार को सूचना आयोग शीधर आचारियलू रिटायर हो गए उनकी जगह कौन लेगा इस पर फैसला नहीं हुआ है महिने के अन तक मुखे सूचना आयोग सहित चार सूचना आयोग रिटायर हो रहे हैं यह तो बहुत बड़ा गंभीर बात है इसके वास इसके कारण बहुत जारा पेंडेंसी बढ़ जाएगे और पीपल विल नॉट गेट इन्फरमेशन जेस्टिस तीन मैने में नहीं मिलेगा क्योंकि एक कमिशन एक दिन में 20 केसिस रिजाल कर रहे है तो एक मैने में 2250 तक रिजाल कर सकते हैं अगर एक कमिशन नहीं है तो 2250 पेंडिंग हो जाएगा ना केंडे सूचना आयोग में मुखे सूचना आयोग समेट 11 सूचना आयोग होने चाहिए लेकिन इसके बाद बस तीन रह जाएंगे लेकिन सरकार ने समय रहते इनके विकल्प नहीं खोजे लेकिन सरकार जवाब देना अपाइंड करना ये ठीक बात नहीं है सरकार अपने आप ये विकंसिस को भरती करने के लिए प्रासर शुरू करना जब एक कमिशनर रिटेर हुए है तो दूसरा कमिशनर स्वेरिंग इन करना उसी दिन करना ऐसा एक सिचुएशन आना बोलके मैं चाता हूँ ऐसा सिस्टम होना चाहिए एक्टिविस्ट अंजली भादवाज ने इसी महने 12 नवंबर को आटियाई के जरिये सरकार से जानकारी मांगी तो सरकार ने जवाब देने से इंकार कर दिया अंजली भादवाज ने आटियाई के जरिये पूछा कि जुलाई 2018 में केंद्रिय सूचना आयोग में सूचना आयुक्तों की नियुक्ति के लिए आवेदन मांगे गए थे सरकार आवेदन करने वालों के नाम बताए और ये भी जानकारी दे कि कितने लोगों ने आवेदन किया जो vacancies है सेंटरि इंट ऐन आप मैशन में यह क्यों सामने आई है रिक्तियां भरने की कोशिश सरकार ने नहीं की अपने कारेकाल में देखे जब vacancy होती है वो normal course में हो रही है ये सारी vacancies तो सरकार का करतव्य बंता है कि वो समय से प्रक्रिया शुरू करें जिसे की सही लोगों के न्यूcychती हो सके सरकार वो प्रक्रिया शुरू नहीं कर रही है ऐसे में भी सरकार जब advertisement भी जारी कर रही है उसमें यही नहीं बता रही कि कार्यकाल क्या होगा कमिशनर्स का, उनकी सैलरीज क्या होगी इससे पहले अंजली भादवाज सुप्रीम कोट में केंदी सुचना आयोग में वेकेंसी के मसले पर P.I.L. फाइल कर चुकी है और अब जल्द ही इस बारे में कोट से जल्दी सुनवाई की गुजारिश करने वाली है लोग सवाल पूछ रहे हैं सरकार से और तमाम तरीके के सवाल पूछ रहे हैं अधिकारों के बारे में सवाल पूछ रहे हैं भरष्टाचार के बारे में सवाल पूछ रहे हैं डिफेंस डील्स जो हो रही हैं उनके बारे में सवाल पूछ रहे हैं अगर सरकार लोगों को सूचना नहीं देती तो उनके पास कानून में केवर यही विकल्प रह जाता है कि अब सरकार ये समझ गई है कि यदि वो सूचना नहीं देना चाहती लोगों को तो रोका नहीं जा सकता लेकिन कमिशन को यदि बिलकुल निकम्मा बना दिया जाए तो लोग सूचना नहीं ले पाएंगे। अल्रेडी उसमें 25,000 पेंडेंसी के केसिस पड़े हैं, लंबित माम पर पड़ेगा। सूचना आयोगों के कामकाज पर इस साल मार्च 2018 में Center for Equity Studies और सतर्क नागरिक संगठन ने एक रिपोर्ट जारी की। रिपोर्ट में ना सिर्फ केंदी सूचना आयोग बलकि पूरे देश में 23 राजियों के सूचना आयोगों में रिक्त पड़े पदों प सवाल उठाए गए हैं। आटियाई कानून को सही तरीके से लागू करने के रास्ते में सबसे बड़ी अर्चन सूचना आयोग ही हैं। 31 अक्टूबर 2017 तक देश के 23 सूचना आयोगों में 1,99,186 अपील और शिकायतें लंबित थी। आन्रपदेश, बिहार, जारखंड, जिस्थान और तमिल नाडू ने लंबित पड़े मामलों पर कोई जानकारी नहीं दी। एड़ी टीव इंडिया। प्रक्रिया आनलाइन थी लेकिन इसमें बोली लगाने वाले कमपनियों को पहले ही पता लग जाता था कि सबसे कम बोली कितने की है। फौरी तोर पर इस एटेंडर प्रक्रिया में 3,000 करोड के घुटाले की बात सामने आ रही है। ये प्रक्रिया 2014 से ही लागू है और इसक फायार दर्ज नहीं की है। बजह ये और डबलो को भारत सरकार के इंडियन कम्प्यूटर इमजिन्सी रिस्पॉंस टीम का इंतजार है। कई खत भेजने के बावजूद कोई अधिकारी हजारों करोड के इस घुटाले में कम्प्यूटर की मिरर इमेज लेने नहीं आया। मंतरी जी हमारे सवाल के बाद जानकारी जुटाने की बात कह रहे है। अब समझते हैं मामला क्या है। 23 जून को राजगर के जबान से हजार गाउं में पेजल सप्लाई करने की योजना का श्रिला न्यास प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने किया। लेकिन उससे पहले ये की इप्रोक्यूर्मेंट पोर्टल में छेड़ चाड़ कर लोग स्वास्त यांतरी की यानि पीएची विभा के तीन हजार करोड रुपे के तीन टेंडरों के रेट बदले गए हैं। आमला सामने आते ही मदप्रदेश स्टेट इलेक्ट्रोनिक्स डेवलप्मेंट कॉर्प सचिव से मिलें खद के बाद मामले में जाच शुरू कर दी है और सूत्रों की माने तो इस पूरे मामले में कई बड़े अधिकारी ठेकेदार और एप्रोक्यूर्मेंट पोर्टल बनाने वाली दो निजी बड़ी सौफ़वेर कमपनियों पर भी जाच की आच है लेकिन पह मार्च को टेंडर टेस्ट के दोरान जलनिगम के टेंडर खोलने के लिए अधिकरित अधिकारी पीके गुरू के इंक्रिप्शन सेटिफिकेट से डेमो टेंडर भरा गया 25 मार्च को जब टेंडर लाइव हुआ तब इस इंक्रिप्शन सेटिफिकेट के जरिये कथित तोर पर फरजी वाड़े को अंजाम दिया गया बोली लगाने वाली एक नीजी कमपनी इन दो टेंडरों में दूसरे नमबर पर रही उसने इस मामले में शिकायत की शिकायत पर प्रमुक सचिव ने विभा की लॉगिन से ए टेंडर साइट को ओपन किया तो उसमें एक जिगह लाल क्रॉस दिखाई दिया विभा के अधिकारियों ने पहले जवाब दिया कि ये लाल क्रॉस टेंडर साइट पर हमेशा आता है सूत्रों के मताबिक राज एलेक्ट्रोनिक डिवल्पेंट कॉर्परेशन के अधिकारियों से मिले जवाब के बाद जब जाच शुरू हुई डेमो आईडी का प्रयोग किया गया टेंडर नमबर एक्यानवे सतना के बान सागर नदी से 166 MLD पानी 109 गाउं में पहुचाने के लिए 26 दिसंबर 2017 को ये टेंडर जारी किया गया इस योजना में पांच बड़ी नामी कमपणियों ने टेंडर भरे टेंडर नमबर 93 राजगर्ड जिले की काली सिंध नदी से 68 MLD पानी 535 गाउं को सप्लाई करने का टेंडर 26 दिसंबर 2017 को जारी किया गया चार नामी कमपणियों ने इसमें टेंडर भरे टेंडर नमबर 94 राजगर्ड जिले के निवाज नदी पर बने बान से 26 MLD पानी 400 गाउं को सप्लाई करने के लिए 26 दिसंबर 2017 को इटेंडर जारी किया गया इसमें 7 कमपणियों ने हिस्सा लिया राजे सरकार ने अलग-अलग विभागों के ठेकों में भरष्टाचार खत्म करने के लिए 2014 में इटेंडर की विवस्था लागू की थी जिसके लिए बंगलूरू की निजी कमपणियों से ई-प्रोक्यूर्मेंट पोर्टल बनवाया गया तब से मध्रपिदेश में हर विभाग इसके माध्यम से ई-टेंडर करता है कॉंग्रेस आरोप लगा रही है कि चुनाओं से पहले जान बूच कर इस घोटाले को दबाये जा रहा है लेकिन सत्ता में आने पर वो इसकी जाच करवाएंगे लोगतंत्र में अगर घोटाले चुनाओी राजनीत से दूर रहे तो अच्छा है लेकिन साफ है कि मध्रपिदेश उनाओं को प्रभावित कर सकने वाले इस मुद्दे को जान बूच कर लटकाया गया है हैरत नहीं होगी कि दिसंबर यानि नतीजे आने के बाद इस महाग घोटाले की कई परतें सामने आने लगे भोपाल से कामरा पिसन दिजवान खान के साथ अनुराग भारी इंडी टीव इंडिया